चुनाव में अक्सर आप प्रत्याशियों के मुंह से अपने विरोधी प्रत्याशियों के लिए एक शब्द सुनते होंगे कि सामने वाले प्रत्याशी का तो जमानत जब्त हो जाएगा। वो जमानत जब्त क्या होता है, जमानत होता क्या है और ये काम कैसे करता है और अब तक कितने लोगों का जमानत जब्त हुआ है, ये पूरी खबर जो है हम आप तक लेकर के आए हैं। एक एक चीज आपको डिटेल्स में बताएंगे हम, लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम वेद प्रकाश है, आप जनता जंक्शन देख रहे हैं और कैमरे के पीछे हैं विशाल। सबसे पहले तो ये जो डेटा है हमारे पीछे, ये बड़े-बड़े अखबारों और टीवी चैनलों से लिया गया है और अब हम आपको एक एक करके बताएंगे कि जमानत जब्त होता क्या है। दरअसल कोई भी प्रत्याशी जब नामांकन करवाने जाता है तो योग्य प्रत्याशी पहुंचे और उचित प्रत्याशी ही पहुंचे, ये तय करने के लिए चुनाव आयोग ने जमानत की राशि तय की है। या अर्थात ये कि ऐसा नहीं हो कि जिसका मन किया वो चुनाव लड़ने चला गया, चुनाव वही व्यक्ति लड़े जो वास्तव में चुनाव लड़ना चाहता है। ये तय करने के लिए सबसे पहले जमानत की राशि वो की जाती है। और जमानत राशि में होता क्या क्या है, तो सबसे पहले नॉमिनेशन करवाना होता है कैंडिडेट को। जब चुनाव लड़ने के लिए नॉमिनेशन कराना होता है और उम्मीदवारों को तय रकम जमा करनी होती है। ये रकम आपको पंचायत चुनाव से लेकर के राष्ट्रपति चुनाव तक लड़ने के लिए सब में आपको जमानत राशि देनी होती है। आमतौर पर Loksabha चुनाव में जो है जनरल के जो उम्मीदवार होते हैं, सामान्य वर्ग के जो उम्मीदवार होते हैं, उनको पच्चीस हजार रुपया देना होता है और जो एस सी एस टी वर्ग के उम्मीदवार होते हैं उनको बारह हजार पांच सौ रुपया Loksabha चुनाव के लिए देना होता है। यही अगर हम विधानसभा चुनाव की बात करेंगे तो सामान्य वर्ग के उम्मीदवार को दस हजार रुपए देने होते हैं और एस सी एस टी वर्ग का जो उम्मीदवार होता है उसको पांच हजार रुपया की राशि चुनाव आयोग के पास जमा करानी होती है। अब बात करें अगर हम राष्ट्रपति चुनाव की, तो राष्ट्रपति चुनाव में पंद्रह हजार रुपया की जमानत राशि जो है चुनाव आयोग के पास जमा करनी होती है। और राष्ट्रपति के चुनाव में सामान्य वर्ग से हो तो या फिर एस सी एस टी वर्ग से हो तो आप किसी भी वर्ग से हो, सबको समान राशि जमा करानी होती है। उसके बाद जो राशि जमा कराई जाती है उस राशि को जमानत राशि कहा जाता है और ये पंचायत से लेकर के राष्ट्रपति चुनाव तक लागू होता है, सबको जमा करना होता है। उसके बाद आरक्षण रोस्टर के अनुसार जमानत राशि तय होती है। मतलब ये कि जो जनरल का उम्मीदवार है वो Loksabha चुनाव में पच्चीस हजार और विधानसभा चुनाव में दस हजार जमा करेगा और जो एस सी एस टी वर्ग का है वो Loksabha चुनाव में बारह हजार पांच सौ रुपया और विधानसभा चुनाव में पांच हजार रुपया का राशि जमा करेगा। तो ये आरक्षण रोस्टर के हिसाब से ये जो है राशि तय रहती है और उसी अनुसार जो है व्यक्ति को जमानत की राशि जमा करनी होती है। उसके बाद ये वापस कब मिलता है और जब्त कैसे होता है, ये सब हम आपको एक एक करके बताएंगे। जब आप इधर देखेंगे कि किस हालात में जमानत की राशि जब्त हो जाती है। जमानत की राशि जब्त ना हो इसके लिए नियम है चुनाव आयोग की तरफ से। अगर कोई व्यक्ति है जो चुनाव लड़ रहा है वो एक बटा छह प्रतिशत से अधिक वोट लाता है तब उसकी जमानत की राशि वापस मिल पाती है। मतलब ये जो Loksabha में पच्चीस हजार और विधानसभा में दस हजार रुपया जमा किया जाता है सामान्य वर्ग के तौर पे और प्रत्याशी के द्वारा, उसको उसकी जमानत की राशि तभी मिलेगी जब टोटल वोट जितना पड़ा है उसका एक बटा छह वोट से ज्यादा ले आए। अगर एक बटा छह प्रतिशत वोट भी लाएगा तो उसको जो है जमानत की राशि वापस नहीं की जाती है और जब्त मानी जाती है। उसके बाद क्या है, तो एक सीट पर कुल एक बटा छह भाग वोट हासिल करना होता है, जितना वोट पड़ा है, ये नहीं कि जितना वोटिंग हुआ है, जितना वोट है उसका नहीं, जितना वोटिंग हुआ है उसका एक बटा छह प्रतिशत से अधिक लाना होता है, तब जाके आपकी जमानत की राशि वापस मिलती है और नहीं तो जब्त हो जाती है। उसके बाद तय सीमा से कम वोट आने पर जमानत की राशि जब्त हो जाती है। जीतने वाले उम्मीदवार को जमानत की राशि लौटा दी जाती है। जो व्यक्ति जीत जाता है उसको जमानत की राशि लौटा दी जाती है अगर वो एक बटा छह प्रतिशत से भी कम वोट लाया है, उसके बाद भी अगर जीत गया है तो उसकी राशि वापस कर दी जाती है। अन्यथा अन्य उम्मीदवार जो एक बटा छह प्रतिशत की का वोटिंग नहीं ला पाते हैं उनकी राशि को जम जब्त कर लिया जाता है और उसी को जमानत जब्त के नाम से जाना जाता है। उसके बाद अगर किसी का नामांकन रद्द हो जा रहा है या फिर कोई नाम अपना वापस ले ला रहा है तो भी उसकी जमानत की राशि जो है उसको लौटा दी जाती है। या फिर उम्मीदवार जो है नामांकन करवाया और फिर उसकी मृत्यु हो गई तो उसके परिवार वालों की उसकी जमानत की राशि लौटा दी जाती है। अब सबसे खास बात कि अब तक इतनी बार Loksabha चुनाव हो चुके हैं, विधानसभा चुनाव हो चुके हैं देश में, और Loksabha चुनाव की हम बात इसलिए कर रहे हैं क्योंकि अभी Loksabha चुनाव चल रहा है, तो अब से कब तक कितना प्रतिशत जो है उम्मीदवारों का जमानत जब्त हुआ है, इससे तगड़ी कमाई होती है चुनाव आयोग को। अगर हम उन्नीस सौ बावन का Loksabha चुनाव की बात करें तो देश का पहला आम चुनाव था और उस समय कुल उम्मीदवार जो थे अठारह सौ चौहत्तर को उम्मीदवार खड़े थे और उसमें से सात सौ पैंतालीस ऐसे उम्मीदवार थे जिनकी जमानत की राशि जब्त हो गई थी। अगर प्रतिशत में बात करें तो ये आंकड़ा चालीस प्रतिशत था, यानी कि चालीस प्रतिशत उम्मीदवारों का जमानत जब्त हो गया था। उन्नीस सौ चौरासी के आम सभा चुनाव की बात करें तो चौवन सौ बानवे उम्मीदवार थे और तैतालीस सौ बेरासी उम्मीदवारों की जमानत जब्त हो गई थी। अस्सी प्रतिशत उम्मीदवारों की जमानत जब्त हो गई थी। उन्नीस सौ नवासी की बात करें तो इकसठ सौ साठ उम्मीदवार थे और पांच हजार तीन उम्मीदवारों की जमानत जब्त हो गई थी। ये आंकड़ा प्रतिशत में इक्यासी प्रतिशत है। उसके बाद आप समझिए कि उन्नीस सौ इक्यानवे से बानवे की अगर हम बात करें Loksabha चुनाव की तो सत्तासी सौ उनचास प्रत्याशी खड़े थे चुनावी मैदान में और पचहत्तर सौ उनचालीस उम्मीदवारों की राशि जो है जब्त हो गई थी। ये छियासी प्रतिशत था, लोक मतलब छियासी प्रतिशत उम्मीदवारों का राशि जो है जमानत जब्त हो गया था। उसके बाद उन्नीस सौ छियानवे का Loksabha ऐसा Loksabha था जिसमें जब्त जमानत जब्त करवाने वाले उम्मीदवारों की संख्या सर्वाधिक थी प्रतिशत के मामले में अगर हम बात करेंगे तो, तो उस समय तेरह हजार नौ सौ बावन उम्मीदवार थे जिनमें से बारह हजार छह सौ अट्ठासी उम्मीदवारों का जमानत जब्त हो गया था।
उसके बाद उन्नीस में तिहत्तर प्रतिशत उम्मीदवारों का जमानत जब्त, उन्नीस सौ निन्यानवे में तिहत्तर प्रतिशत। दो हज़ार चार के चुनाव की बात करें तो अठहत्तर प्रतिशत उम्मीदवारों का जमानत जब्त हो गया था। 2009 के उम्मीदवार चुनाव की बात करें तो अठहत्तर प्रतिशत उम्मीदवारों का जमानत जब्त हो गया था। 2014 के Loksabha चुनाव की बात करें तो इसमें 7000 उम्मीदवारों का जमानत जब्त हो गया था। कुल उम्मीदवार आठ हजार दो सौ इक्यावन थे, मतलब पचासी प्रतिशत उम्मीदवारों का जमानत जब्त हो गया था। 2019 के Loksabha चुनाव की अगर हम बात करेंगे तो आठ हजार चौवन उम्मीदवार मैदान में खड़े थे चुनावी मैदान में, और उनमें से उनहत्तर सौ तेईस उम्मीदवारों का जमानत जब्त हो गया था। और प्रतिशत की अगर हम बात करें तो छियासी प्रतिशत उम्मीदवारों का जमानत जब्त हो गया था। मतलब ये कि 2019 का जो Loksabha चुनाव था उस समय दूसरी बार सबसे हाईएस्ट उम्मीदवारों का जमानत जब्त हुआ था। अब 2019 के Loksabha की अगर हम बात करेंगे तो 90 प्रतिशत सीटों पर कौन से पार्टियों का जमानत जब्त हुआ था, कितना? तो 2019 में 90 प्रतिशत सीटों पर बसपा की जमानत जब्त हुई थी। मतलब सबसे ज्यादा अगर जमानत 2019 के Loksabha चुनाव में किसी पार्टी की हुई थी तो बसपा के प्रत्याशियों की सबसे ज्यादा जमानत जब्त हुई थी। बसपा दल था जिसके तीन सौ तिरासी उम्मीदवारों में से 345 उम्मीदवारों की जमानत जब्त हो गई थी। उसके बाद congress था दूसरे नंबर पे, congress के 421 उम्मीदवारों में से 148 उम्मीदवारों का जमानत जब्त हो गया था। भारतीय जनता पार्टी का 436 उम्मीदवारों में से इक्यावन उम्मीदवारों का जमानत जब्त हो गया था। और उसके बाद भाकपा, इसका उनचास उम्मीदवार थे और इनके उनचास उम्मीदवारों में से इकतालीस उम्मीदवारों का जमानत जब्त हो गया था। याद रखिए कि ये जो आंकड़ा है, ये जमानत जब्त होने वाला, ये उन लोगों का है जिनका जमानत जब्त हो गया, जिनकी जमानत की राशि वापस नहीं मिली। ऐसा नहीं है कि जिन जो बाकी के प्रत्याशी बच रहे हैं वो चुनाव जीत करके आ गए हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। ऐसा होता है कि जो एक बटा छह प्रतिशत से अधिक वोट ले आया उसको जमानत की राशि वापस मिल जाती है, और जो नहीं ला पाता है इससे अधिक उसकी जमानत की राशि जब्त हो जाती है। और ये चुनाव आयोग के इनकम का बहुत तगड़ा सोर्स होता है। बाकी इस वीडियो को लेकर के आपकी क्या राय है, जमानत जब्त की राशि, जमानत जब्ती के बारे में आप कितना समझे, ये सब आप कमेंट के माध्यम से अपना विचार हम तक जरूर भेजिएगा और देखते रहिएगा Janta Junction. बहुत बहुत धन्यवाद।